रासायनिक समीकरण संतुलित करना। सबसे पहले रासायनिक समीकरण को संतुलित करना क्यों आवश्यक थे? किसी भी द्रव्यमान संरक्षण के नियम के अनुसार किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का न तो निर्माण होता है और न ही विनाश। अर्थात अभिक्रिया के पहले जो अभिकारक हैं, उनके तत्वों का कुल द्रव्यमान अभिक्रिया के पश्चात जो उत्पाद हैं, उनके द्रव्यमान के बराबर होना चाहिए। इसलिए दोनों ओर के तत्वों के परमाणुओं की संख्या समान होनी चाहिए। समीकरण संतुलित करने के लिए सबसे पहले हम सूत्र को बॉक्स के अंदर लिखेंगे ताकि हमें ये ध्यान रहे कि हमें सूत्र में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं करना है। देखिए, इस प्रकार ये हमने सभी सूत्र को बॉक्स के अंदर लिख दिया है। यानी जो भी हमें परिवर्तन करना है हम यहाँ सामने लिख सकते हैं, लेकिन ये इस प्रकार में किसी भी प्रकार का हम परिवर्तन नहीं करेंगे। हम यहाँ पर सूत्र के आगे संख्या लिखकर परमाणुओं की संख्याओं को बराबर करेंगे। इसके लिए सबसे पहले हम अभिकारक, ये जो अभिकारक हैं इनमें तत्व के परमाणुओं की संख्या लिखते हैं और उसके पश्चात ये जो उत्पाद दिए हैं इनमें परमाणुओं की संख्या लिखते हैं। ये देखिए, अब हम अलग-अलग तत्व लेंगे और अभिकारक में परमाणु की संख्या और उत्पाद की। सबसे पहला तत्व है हमारे पास H, हमने ये लिखा H। अब अभिकारक में है ये एक और यहाँ दो, यानी ये हुए कुल तीन। अब उत्पाद में देखें, यहाँ सिर्फ हाइड्रोजन के हमें दो दिखाई दे रहे हैं, ये हमने लिख दिया दो। इसके बाद अगला तत्व दिखाई दे रहा है N, नाइट्रोजन। अभिकारक में कितने हैं? एक। उत्पाद में कितने हैं? उत्पाद में है ये दो। फिर ओ, ऑक्सीजन, यहाँ कितने दिखाई दे रहे हैं? ये हैं तीन और ये हैं दो। तीन और दो ये हुए पाँच। उत्पाद में देखते हैं, ये हुआ तीन दूनी छः और ये है एक सात। इसके बाद कैल्शियम, यहाँ है एक और उत्पाद में भी एक। तो अब हम देखते हैं कि अभिकारक और उत्पाद में सिर्फ कैल्शियम को यदि हम छोड़ दें तो बाकी में परमाणु की संख्या अलग-अलग है, जिसे हमें बराबर करना है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे कि सबसे पहले हम जिसमें परमाणुओं की संख्या सबसे अधिक है, उसको संतुलित करना शुरुआत वहाँ से करेंगे। तो सबसे अधिक हम देखते हैं अभिकारक या उत्पाद किसी में भी हो सकते हैं। तो अभिकारक में भी हमें ऑक्सीजन के ही सबसे ज़्यादा दिख रहे हैं और उत्पाद में भी ऑक्सीजन के ही सबसे अधिक दिख रहे हैं, इसलिए हम शुरुआत ऑक्सीजन से करते हैं। ऑक्सीजन में यहाँ तीन हैं और यहाँ दो हैं, तो हम इसको संतुलित करते हैं। ये तीन है, यहाँ यदि हम दो का गुणा कर देते हैं तो ये हो गए अब तीन दूनी छः और ये हो गए दो आठ, यानी अब ये हो गए आठ। अब इधर ये तीन दूनी छः और ये एक सात, तो अब यहाँ पर भी यदि हम दो का गुणा कर देते हैं तो ये हो गए हमारे पास ऑक्सीजन के टोटल आठ परमाणु। ऑक्सीजन बराबर हो गया। ऑक्सीजन को बराबर करने में हमारे अन्य परमाणु की संख्या में अंतर आ गया होगा। अब हाइड्रोजन के देख लेते हैं। हाइड्रोजन के हुए हैं ये दो और ये दो चार, इधर हो गए चार। यहाँ पर क्या हुआ, यहाँ पर भी दो दूनी चार, तो ये भी हो गया है चार। फिर नाइट्रोजन, नाइट्रोजन यहाँ पर कितना है, ये दो, पहले एक था, अब ये हो गया है दो, और यहाँ पर तो पहले से ही नाइट्रोजन दो है। कैल्शियम अब भी एक है और इधर उत्पाद में भी एक है। इस प्रकार अभिकारक में उत्पाद की, अभिकारक में परमाणु की संख्या और उत्पाद में परमाणु की संख्या दोनों में बराबर दिखाई दे रही है। इसका मतलब कि ये अब हमारा समीकरण संतुलित है।